प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सबसे महत्वाकांक्षी योजनाओं की अगर हम लोग बात करें तो उनकी सबसे महत्वाकांक्षी योजनाओं में से पहले या दूसरे नंबर पर आती है कि प्रदेश और साथ में देश के सभी लोगों को पीने का पानी मिले। और जहाँ तक ग्रामीण व्यवस्था की बात है और मध्य प्रदेश की बात है तो मध्य प्रदेश में ये योजना पिछले कार्यकाल में शुरू कर दी गई थी, लेकिन इस बार इस योजना का जो कार्यभार मिला है वो कैबिनेट मिनिस्टर संपतिया उइके जी को मिला हुआ है। संपतिया जी, मोदी जी, प्रधानमंत्री मोदी की महत्वाकांक्षी योजना की जिम्मेदारी है आपके सिर।
सबसे पहले तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मैं आभार व्यक्त करती हूँ, माननीय मुख्यमंत्री जी का, कि जिस तरीके से मुझे ये जिम्मेदारी दिया गया है। वाकई में काफ़ी चैलेंजेस हैं, चूँकि ये पूरे ग्रामीण और हर गाँव से, हर व्यक्ति से जुड़ी हुई मसला है। जिस तरीके से यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने हम जो वनवासी गाँव खेड़े में रहने वाले भोले भाले आदिवासियों की भावना को समझा और ये योजना का शुभारंभ किया है, तो निश्चित ही ये बधाई के पात्र हैं। बहुत सी ऐसी योजनाएँ हैं जो डायरेक्ट जोड़ने वाली, पर एक उसमें से एक अभिनव योजना ये भी है कि जिस तरीके से हमारे जंगल पहाड़ में रहने वाले भोले भाले आदिवासियों के यहाँ पे जब कोई कार्यक्रम होते थे तो तालाब से ही नहाना, तालाब से ही पानी पीते थे, पर माननीय मुख्यमंत्री जी ने उन गरीबों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए ये योजना बनाई और उस योजना के चलते जो मध्य प्रदेश में अभी नई गठित हुई, जिसमें मुझे जिम्मेदारी दी है, निश्चित ही उनकी भावना में मैं खरे उतरने की पूरी कोशिश करूँगी।
खरे उतरने की बात कर रहे हैं, लेकिन पिछले सालों में देखा गया है पीएचई के अंदर कि जो काम ग्रामीणों को पानी पिलाने के लिए स्कूल की बात करें, आंगनवाड़ी को बात करें, टंकी की बात करें, कार्य समाप्ति का प्रमाण पत्र एक दिया जाता है, लेकिन उस प्रमाण पत्र को कार्य समाप्ति होने के पहले ही हासिल कर लिया जा रहा है। इसको लेकर भ्रष्टाचारियों के खिलाफ एक मुहिम छेड़ेंगी आप?
नहीं, मैंने तो हमारे माननीय यशस्वी मुख्यमंत्री के साथ भी समीक्षा बैठक हुई। अभी मैं जैसे ही यहाँ चैम्बर संभाली और अभी चार्ज ली और तुरंत मैंने बैठक हमारे विभाग के सभी हमारे एमडी हैं, हमारे पीएस हैं, पूरे सब लोगों मुख्य प्रमुख अभियंता हैं, सभी लोगों की बैठक की, जोन के जो एक एक अधिकारी हैं उनकी बैठक की पूरी मैं समझी। और जैसे आप कह रहे हैं भ्रष्टाचारी मुक्त, बिल्कुल भ्रष्टाचारी मुक्त है, चूंकि माननीय प्रधानमंत्री जी ने चौकीदार के रूप में पूरे देश की जनता की सेवा कर रहे हैं, उसी प्रकार से हम भी पूरे दे पूरे प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में अच्छा काम करेंगे। जैसे आपने कहा अभी कि आ, आ, जो पूर्ण कार्य नहीं होते और ये सारी चीज़ों को लेकर के उसमें ठेकेदार को तीन महीने का एक उनको बोला जाता था कि तीन महीने तक आप चलाएं और तीन महीने चलाने के बाद पंचायत को दें। तो ऐसी स्थिति में आज उसमें हम लोगों ने बहुत सी चर्चा की है। माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश में हम लोगों ने कुछ ना कुछ ऐसे समिति बनाएंगे, जैसे जल जीवन मिशन, जैसे पीएचई में दो योजनाएँ हैं, एक पीएचई है और एक हमारे जल जीवन मिशन है। तो इसके तहत पे दो योजनाओं में एक योजना सामूहिक चलती है और एक योजना एकल चलती है। तो जो सामूहिक योजना के तहत पे उसका जो प्लान है उसमें 10 साल तक जो ठेकेदार रहते हैं वो लगातार उसको रख रखाव करते हैं और जो हमारे 300-400 गांव रहते हैं उन गांवों को वो पानी सप्लाई करते हैं। वैसे ही एकल योजना है तो एकल योजना में भी जिस तरीका से पंचायत को हैंडओवर ठेकेदार करते हैं, आपको बता दूं कि मैं अभी सिवनी में, मंडला में और 12 तारीख को छिंदवाड़ा में, बालाघाट में 24 तारीख को, ऐसा लगातार हम जोन वाइज भी दौरा करेंगे और मेरे साथ हमारे संबंधित सभी अधिकारी भी जाएंगे और नीचे स्तर पर जितना नीचे ग्रास रूट पे जाकर के देखेंगे, जहां कमी होगी वहां पे हम पूरे उसमें कार्रवाई करेंगे। जहां ठेकेदार यदि विलंब कर रहे हैं या ठेकेदार की गड़बड़ी पाई जा रही तो उसमें भी हम कार्रवाई करेंगे।
कई पेंडिंग शिकायतें हैं पीएचई में, दरअसल ये मैं आपको जानकारी भी दे रहा हूं और इसका समाधान भी आपसे पूछना चाहता हूं। कई लंबित शिकायतें सालों से पीएचई के अंदर हैं, उनका निराकरण कब तक होगा? और साथ ही सबसे बड़ी बात यह है कि रिक्तियों को लेकर जब पिछली बार भर्ती की गई थी तो कई ब्लैक लिस्टेड कंपनियों को वो रिक्तियां भरने की इजाजत दे दी गई थी, कंपनी ने उसके साथ कांटेक्ट कर लिया था विभाग ने, तो इस इन तरीके की चीजों को भी जल्द निराकरण होगा?
नहीं, अब इसके बारे में आपने जैसा कहा, मैंने अभी अब आपको अभी बताई कि मैं आज ही आज चार्ज ले रही हूँ और ये धीरे धीरे समीक्षा के माध्यम से जो जो जानकारी होगी वो हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन पे माननीय प्रधानमंत्री के निर्देश में हम बढ़िया अच्छा काम करेंगे। और मैंने आपको कहा कि जहां गड़बड़ी है उसमें हम कार्रवाई करेंगे।
पहली कौन सी चीजें आप करना चाहेंगे अब सबसे पहले कि आपको लगता है कि मैं सबसे पहले ये करूं?
सबसे पहले तो मैं उन उस क्षेत्र में काम करूंगी जहां जहां का सर्वे और जहां का काम बहुत धीमी गति से चल रही है। ऐसे जो क्षेत्र हैं जहां पे मैंने अभी लिस्ट मंगाई हूं, उन लिस्टों में ज़्यादा फोकस करूंगी, उन गांवों पे, उन जिले में ज़्यादा फोकस करूंगी जहां पे इंटीरियल है। माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री की यही है कि जहां पे जो हर्बल क्षेत्र है वहां तो बहुत अच्छा हो रहा है, पर जहां रूरल क्षेत्र है वहां पे आज भी आवश्यकता है काम करने की। बहुत अच्छा काम हो रहा है बट और अच्छा हम कैसे करें, ऐसा हम इस भावना को ध्यान में रखते हुए नीचे स्तर पर हम काम करेंगे।
दूरस्थ जगहों पर सबसे पहले पहुंचेंगी, सबसे पहले काम करेंगी और सबसे बड़ी बात कि जिन क्षेत्रों में संभावनाएं ना के बराबर और जिन लोगों को सबसे ज्यादा आवश्यकता है उस जगह सबसे पहले जाके मंत्री जी के द्वारा वो हल निकाला जाएगा। कैमरामैन जुबेर के साथ मैं vineetshrivastava, graminbharattv. खबरों में बने रहने के लिए graminbharattv को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।